आज की remedy आपके फेस से काले भूरे तिलों को तो ख़त्म करेगी, इस बात की मैं गारंटी लेती हूँ। साथ ही साथ फाइन लाइंस या रिंकल्स की प्रॉब्लम शुरू हो गई है, मीन्स कम एज में आपकी एज ज़्यादा दिखने लगी है, आप अपनी एज से चार से पाँच साल बड़े दिखते हैं, तो ये इस प्रॉब्लम को भी पूरी तरह से ख़त्म कर देगी। Hey guys, welcome back to Anu Amaya skin care. Friends, आज जो मैं remedy आपके साथ share कर रही हूँ ये hundred percent tried and tested remedy है। मेरी एक friend को प्रेगनेंसी के बाद फेस पे तिलों की प्रॉब्लम हो गई थी। स्टार्टिंग में तो ये कम दिखते हैं बट बहुत ही जल्दी बढ़ के पूरे फेस पे हो जाते हैं। तो यही उसके साथ हुआ। तब उसकी मदर इन लॉ ने उसे सजेस्ट किया कि ये remedy इस्तेमाल करे, because अपनी एज में जब उनको प्रॉब्लम हुई थी तब उन्होंने यही remedy इस्तेमाल की थी जो अक्सर हमारी दादी नानी हमको सजेस्ट किया करती हैं। इतना भरोसा उसको था नहीं, लेकिन 10 से 15 दिन होते होते इतना बेहतरीन रिजल्ट उसके फेस पे आना शुरू हुआ। black brown तिल थे वो लाइटन होने लगे, तब उसने इसको कंटिन्यू रखा और एक से दो महीने होते होते तिल काफ़ी हल्के हो गए थे। थ्री मंथ आते आते पूरी तरह से फेस उसका क्लियर हो गया है। यहाँ तक कि उसके फेस पे जो पहले से थोड़े से दाग धब्बे थे वो भी पूरी तरह से क्लीन हो गए। फेस ऐसा चमकता है, लगता ही नहीं कि इस पे कभी कोई तिल या फिर किसी तरह की प्रॉब्लम रही होगी। सो फ्रेंड्स, वही remedy मैं आज आपके साथ share कर रही हूँ ताकि आप भी इसका फ़ायदा उठा सकें। तो चलिए देखते हैं इसको किस तरह से प्रिपेयर करना है। तो इसके लिए सबसे पहले हमको लेना है पोटैटो यानी आलू, उसको वॉश कर लेना है, पील ऑफ करके ग्रेट कर लेना है और इसका जो जूस निकलता है इसको सेपरेट कर लेना है। अब ये जो बचा हुआ ग्रेटेड आलू है इसको आप फेंकिए नहीं, इसके साथ थोड़ा सा आप राइस फ्लोर मिला लीजिए, थोड़ी सी हल्दी ऐड कर लीजिए और आप इसको फेस पे स्क्रब की तरह इस्तेमाल कर सकती हैं। ये डेड स्किन सेल्स को पूरी तरह से रिमूव कर देगा। अब जो हमने यहाँ पे आलू का जूस, पोटैटो जूस सेपरेट किया था, ये तकरीबन टू टेबल स्पून जूस है। अब हम इसमें इतनी ही क्वांटिटी में टोमेटो जूस ऐड करेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आप टोमेटो जूस इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो आप स्किप कर सकते हैं, बट नॉर्मली सबके घर में ये होता है तो इसको इजीली इस्तेमाल किया जा सकता है। इसको भी हम यहाँ पे टू टेबल स्पून लेंगे, मीन्स दोनों को हमने सेम क्वांटिटी में लिया है। फ्रेंड्स, आलू में होता है iron, potassium, fibre, calcium, phosphorus, protein, इतनी सारी अच्छाइयाँ होती हैं, vitamin A, vitamin B, vitamin C. ये स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, बेहतरीन ब्लीचिंग एजेंट होता है। जब आप इसका रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो ये फेस के दाग धब्बों को इजीली रिमूव कर देता है। बट तिल इतने ज़्यादा ज़िद्दी होते हैं कि ख़त्म होते होते दो से तीन मंथ ले लेते हैं। मैं आपको ये नहीं कहूँगी कि ये किसी मैजिक की तरह काम करने वाला है। कई लोग को मैंने देखा है कि उनके फेस पे 10 से 15 साल पुराने तिल होते हैं, बट उनको इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, मीन्स कह सकते हैं वो अपनी तरफ पूरी तरह से लापरवाह होते हैं। तो अगर आपके साथ ये स्थिति है तो ये थोड़ा सा टाइम और ले सकता है, लेकिन आप इसको कंटिन्यू रखिए, रेगुलर इस्तेमाल करिए, देखिए आपको पॉजिटिव रिजल्ट ही मिलेगा। इसको इस्तेमाल करने का तरीका भी बहुत ही इजी है। आपको करना क्या है कि आपको कॉटन बॉल की हेल्प से इसको अच्छी तरह से फेस पे अप्लाई करना है। 10 से 15 मिनट तक फेस पे लगे रहने दीजिए, उसके बाद नॉर्मल पानी से वॉश कर लीजिए। ये आपको पर डे दो टाइम करना है, एक बार आप सुबह कर लीजिए, एक बार रात में सोने से पहले इस्तेमाल करिए। लेकिन अगर कभी आपको लगता है कि आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप आलू को ग्रेट करें, तो आप ऐसा करिए कि आलू की छोटी स्लाइस कट कर लीजिए और फेस पे अच्छी तरह से रब कर लीजिए। फ्रेंड्स, इसको लगातार जब आप 15 डेज़ करेंगे तो आपको रिज़ल्ट तो दिखने लगेगा, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपका फेस पूरी तरह से क्लीन हो जाए, किसी तरह के दाग धब्बे ना रहें, तो आप कम से कम दो से तीन मंथ इसका इस्तेमाल करके ज़रूर देखिएगा और फिर अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा, मुझे वेट रहेगा। फ्रेंड्स, एक डिस्क्लेमर भी मैं आपको देना चाहती हूँ कि ये रेमेडी सिर्फ काले भूरे तिलों के लिए है, पिगमेंटेशन पे वर्क करती है। लेकिन अगर आपको मस्से यानी वॉट हो रखे हैं तो ये रेमेडी उसके लिए नहीं है। काले निशाने फ्लैट तिल हैं फिर आप इसका इस्तेमाल करिए, लेकिन अगर उभरे हुए मस्से हैं तो आपको ये इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। सो फ्रेंड्स, video अगर ज़रा भी पसंद आया हो, ज़रा भी हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक they दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में, अपना बहुत ख्याल रखें। Thanks for watching, bye bye.